नमस्कार दोस्तों स्वागत है अब सभी का मेरे यूटूब चैनल टेक्निकल गार्डनिंग विद अभी में है दोस्तों यह फ्लॉर देखके आपको समझ में आगया होगा कि आज हम जिस पौधे के बारे में बात करने जा रहे हैं वो पौधा है बेगम बहार का दोस्तों यह आल सीजन फलार्विंग प्लांट है जिससे आप किसी भी सीजन में बार हो मही ने ये फलॉर देता रहता है तो इसके बारे में हम पूरी बात करेंगे मैं अपना मेरा youth करीब आट मैंना पूराना पुराना पौधा है कैसे मुझेपि इतनी सारी इतनी जले चाहिक की कब बात करेंगे पूरी एन पूर्ठी तो अबitarishi जरूर कनावी से कृमा पाने हुआ हैं आभी लेवल नहीं है हैं उस पोंधे को रखते हैं यह पोंधे का नाम मुझे जब मैं पहले गया था नरसरी में तो मुझे अचानक से देख गया तो पहली बार मैंने सूना था बेगम बाहर के पौधे के बारे मैं तो मुझे अच्छा लगा और इसके कितने खूबबसूरत हैं। परफल कलर में फलार हैं और कुछ इसमें वाइट कलर के इसके निकले होते बाहर लच्छ टाइप में। तो इस में आल टाइम फलार आते ही रहते हैं। तो आप इसके लिए इस पौदे को जरूर लगाएं, क्योंकि बाकि सारे पौदे सीजेन आते हैं और चले जाती हैं, पर इसका सीजेन कभी नहीं जाता आit, तो इस पौदे में दोस्तों, आप इसके लिए जो मिट्टी तयार करें, ये मोईस्ट को पसंद करता है काफी, इसक बाकिका 10% मेने इसमें दिया है कावडंग कंपोस्ट जो मिट्टी बनाते टाइम उसके बाद फिर आप इसमें जो सबसे बड़ी समस्या जो आती है दोस्तों इसकी रूट्स में निमोटाइड की समस्या आती है जिसके लिए आप अंगिसाइड पौडर का यूज कीजिए जि अगर सर्दियों का मौसम है तो एक दिन बाद और गर्मियों में डेली चाहिए पानी को पसंद करता यह पौधा और मिट्टी सूख भी जाती है हर दस से बारा दिन पर एक बार इसकी गुडाई कर दें गुडाई करना भी बहुत जरूरी है इससे क्या होता है कि इसकी जो रूट से उन्हें फ्रिस आक्सीजन एयर मिलती रहती है और मिट्टी ड्राई होती है फिर आम वाटरिंग करते हैं तो उससे जो मौइस्ट होता है वो नीचे तक मिट्टी में जाती है तो यह कुछ रीजन से हैं दूसरी इसमें कंपोस्ट देना है तो आपको कंपोस्ट द लगाएं तो आप यह दे सकते हैं इसके अलावा दोस्तों अगर आपके पौधे पर अभी कलिया नहीं है चुकि मेरे पे धेर सारी कलिया आपको दिख रही है अगर कलिया नहीं है तो आप इसकी पूणिंग कर दीजे और देखिए हर ब्रांच से करीब एक से दो ब्रांच निकल रही है तो इस पौदे में आप प्रूनिंग कर देंगे तो आपको ये पौधा घना हो जाएगा अगर मिट्टी में लगा रहे हैं तो करीब चार से पांच फुट का ये पौधा होगा और गमले में लगा रहे हैं तो आप ग्रोबै की साइज बड़ा रखेंगे तो का सीजन होता है अब फरवरी के टाइम पे थोड़ा सा ये डर्मेंसी में रहेगा इसमें ग्रोथ कम होईगी उसके बाद फिर जब थोड़ी गर्मियां बढ़ती जाएंगी इसमें वाटरिंग होती रहेंगी दूप भी पसंद करता ये पौदा अगर पूरे दिन दूप द अगर जानकारी पसंद आई हो वीडियो अच्छे लगी हो तो इसे लाइक करें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोलें बहुत बहुत धन्यवाद